नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है दोस्तों आपके अपने चैनल के ऊपर। आज की वीडियो में दोस्तों बात करेंगे ईंट भट्टे के बिजनेस के बारे में और जानेंगे कि आप अपना एक खुद का ईंट भट्टा कैसे लगा सकते हैं, इसके लिए आपको कितनी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, किस किस चीज़ की रिक्वायरमेंट होगी, कितने स्पेस की रिक्वायरमेंट होगी, कौन कौन से लाइसेंस लेने पड़ेंगे या फिर आपको कितना मुनाफा होगा, कौन कौन सी मशीनरी खरीदनी पड़ेगी, किस प्रकार से आप अपना भट्टा स्टार्ट कर सकते हैं, इन सब बातों के बारे में डिस्कस करेंगे दोस्तों इस वीडियो के अंदर। तो चलिए दोस्तों वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और दोस्तों सबसे पहले बात कर लेते हैं ईंट भट्टे के बिजनेस के बारे में। तो दोस्तों ईंट एक कंस्ट्रक्शन रॉ मटेरियल है, यानी कंस्ट्रक्शन के अंदर ईंट का इस्तेमाल किया जाता है। इसलिए दोस्तों आज ईंट की इतनी ज्यादा डिमांड है, क्योंकि दोस्तों भारत एक विकासशील देश है, तो यहाँ बहुत ज्यादा कंस्ट्रक्शन हो रहा है। यहाँ ज्यादा से ज्यादा घरों की डिमांड हो रही है, ऑफिस की डिमांड हो रही है, ज्यादा से ज्यादा बिल्डिंगें बन रही है और जितनी ज्यादा बिल्डिंग बन रही है उतनी ज्यादा ईंट की डिमांड बढ़ रही है। और दोस्तों जैसे जैसे जनसंख्या बढ़ेगी वैसे वैसे घरों की डिमांड बढ़ेगी, ऑफिस की डिमांड बढ़ेगी और बिल्डिंगें बनेगी। इसलिए दोस्तों ईंट भट्टे की भी डिमांड अच्छी खासी बढ़ने वाली है। दोस्तों आपने देखा है गांव के आर बार बहुत सारे भट्टे चलते हैं, क्योंकि दोस्तों इसके अंदर अच्छा प्रॉफिट है। लेकिन दोस्तों ये एक ऐसा बिजनेस है जिसके अंदर बड़ी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ती है। यदि आपके पास अच्छी इन्वेस्टमेंट है और आप एक बड़ा बिजनेस सेटअप करना चाहते हैं तो आप अपना एक खुद का ईंट भट्टा स्टार्ट कर सकते हैं और अच्छी खासी कमाई इस बिजनेस के अंदर कर सकते हैं। सबसे पहले बात आई दोस्तों, आप अपना खुद का ईंट भट्टा स्टार्ट करना चाहते हैं तो इस बिजनेस के लिए आपको किस किस चीज की रिक्वायरमेंट होगी। तो दोस्तों जी आप ईंट भट्टा स्टार्ट करना चाहते हैं तो सबसे पहले दोस्तों आपको बता दूं, आपके पास कम से कम डेढ़ करोड़ से दो करोड़ या फिर तीन करोड़ तक आराम से इन्वेस्टमेंट होनी चाहिए। उसके बाद दोस्तों आपके पास कम से कम पांच से दस एकड़ जमीन होनी चाहिए यदि आप अपना खुद का ईंट भट्टा स्टार्ट करना चाहते हैं तो। ये जमीन आप रेंट पे भी ले सकते हैं, आपकी खुद की भी जमीन हो सकती है। इसके बाद दोस्तों आपके पास अच्छी मशीनरी होनी चाहिए, आपके पास लाइसेंस होने चाहिए ईंट भट्टे के, रजिस्ट्रेशन नंबर होना चाहिए, जीएसटी नंबर होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों आपके पास मशीनरी होनी चाहिए, ट्रैक्टर गाड़ियां सब कुछ। उसके बाद आपके पास लेबर होनी चाहिए, आपके पास अच्छी वाटर की फैसिलिटी होनी चाहिए और आपके पास अच्छी नॉलेज होनी चाहिए इस बिजनेस की। इन सभी चीजों के साथ दोस्तों आप अपना एक खुद का एक ईंट भट्टा स्टार्ट कर सकते हैं और अच्छी खासी कमाई इस बिजनेस के अंदर कर सकते हैं। अब बात आई दोस्तों जी, आप अपना एक खुद का ईंट भट्टा स्टार्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कितनी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी या फिर किस किस चीज के ऊपर आपको इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। तो दोस्तों यदि इन्वेस्टमेंट की बात करें तो सबसे पहले इन्वेस्टमेंट दोस्तों आपको जमीन के ऊपर करनी पड़ती है। यदि आपके पास खुद की जमीन है तो बहुत बढ़िया है, लेकिन यदि आपके पास खुद की जमीन नहीं है तो आपको जमीन रेंट पर लेनी पड़ती है या फिर आप जमीन खरीद सकते हैं। खरीदेंगे दोस्तों बहुत बड़ी इन्वेस्टमेंट आपको इसके अंदर करनी पड़ेगी। उसके बाद दोस्तों आपको चिमनी बनवानी पड़ती है जहां पर आपकी ईंट की पकाई होती है। उसके लिए दोस्तों आपके कम, आपको कम से कम पचास से साठ लाख रुपए का खर्चा आराम से करना पड़ेगा। उसके बाद दोस्तों आपको लेबर लेके आनी है। लेबर दोस्तों बहुत से प्रकार की लेबर की डिमांड होती है। एक तो दोस्तों लेबर जो ईंट की बनवाई करेगी यानी ईंट निकालेगी, दूसरा दोस्तों एक ईंट की पकाई करेगी, ईंटों की पकाई करेंगे उसकी रिक्वायरमेंट होगी, आपको ड्राइवर की रिक्वायरमेंट होगी, क्लीनर की रिक्वायरमेंट होगी, बहुत से लेबर की रिक्वायरमेंट होती है। तो इसलिए दोस्तों इसके अंदर बहुत बड़ी लेबर की रिक्वायरमेंट होती है। उसके बाद दोस्तों आपको खरीदने पड़ते हैं मशीन या फिर ट्रैक्टर। इसके अंदर दोस्तों आपको अलग अलग प्रकार की मशीनें खरीदनी पड़ती है। इसके अंदर दोस्तों आपको जेसीबी मशीन होगी या फिर जो मशीन मिट्टी बनाती है ईंटों के लिए वो मशीन खरीदनी पड़ेगी, आपको ट्रैक्टर खरीदने पड़ेंगे। ऐसे बहुत से प्रकार के ट्रैक्टर और मशीनरी आपको खरीदनी पड़ेगी जिसके लिए आपको पच्चीस, तीस, पचास लाख रुपए तक आराम से खर्च करना पड़ेगा। और लेबर के ऊपर भी दोस्तों आपको अच्छी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। उसके बाद दोस्तों आपको बहुत सारे अलग से खर्चे करने पड़ेंगे। जैसे दोस्तों आपको इसके लिए लाइसेंस लेना पड़ेगा या फिर कंस्ट्रक्शन करवाना पड़ेगा, आपको इलेक्ट्रिसिटी की फैसिलिटी देनी पड़ेगी, आपको एक जगह से दूसरी जगह लेबर लेके जानी पड़ेगी। ऐसे बहुत सारे खर्चे आपको करने पड़ेंगे या फिर लेबर के लिए आपको छोटे मोटे क्वार्टर भी बनाने पड़ेंगे या फिर रूम बना के देने पड़ेंगे। तो इन सभी चीजों के लिए दोस्तों आपको अच्छी इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी। उसके बाद दोस्तों आपको और भी बहुत सारे खर्चे करने पड़ते हैं। तो सभी चीजों को मिलाकर दोस्तों आपके पास आपको कम से कम डेढ़ डेढ़ से दो करोड़ रुपए या फिर तीन करोड़ रुपए तक की इन्वेस्टमेंट करनी पड़ेगी, तभी आप एक अच्छा ईंट भट्टा स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों आपको बता दें इसके अंदर आपकी इन्वेस्टमेंट जमीन के ऊपर ही डिपेंड करती है। यदि आपके पास खुद की है तो कम इन्वेस्टमेंट, यदि खुद की नहीं है तो ज्यादा इन्वेस्टमेंट, या फिर आप अपने हिसाब से भी छोटा या बड़ा भट्टा स्टार्ट कर सकते हैं। अब बात करते हैं दोस्तों आप अपना एक खुद का ईंट भट्टा स्टार्ट करना चाहते हैं तो इसके लिए आपको कितने स्पेस की रिक्वायरमेंट होगी, यानी आपके पास कितनी जमीन होनी चाहिए या फिर किस किस चीज के लिए आपको जमीन चाहिए। तो दोस्तों जैसे हमने आपको पहले बताया कि इसके अंदर आपके पास कम से कम पांच से छह एकड़ दस एकड़ तक जमीन की रिक्वायरमेंट होती है। कुछ जमीन के अंदर दोस्तों आपको चिमनी बनानी है जहां पर ईंट की पकाई होती है, कुछ जमीन के अंदर आपको स्टॉक रखना है पक्की ईंटों का, कुछ जमीन के अंदर आपको कच्ची ईंटों का स्टॉक रखना है, और कुछ जमीन दोस्तों आपको ईंट की बनवाई के लिए जरूरत होगी, यानी कच्ची ईंट जहां पर निकलती है उसके लिए आपके पास कम से कम पांच से सात एकड़ जमीन होना जरूरी है जहां पर ईंट की आपकी कच्ची पक, कच्ची ईंटों की बनवाई होती है। तो ऐसे दोस्तों आपके पास पांच से दस एकड़ जमीन होना जरूरी है। यदि आप एक ईंट भट्टा स्टार्ट करना चाहते हैं तो इन सभी चीजों के लिए आपको जमीन की रिक्वायरमेंट होगी। अब बात है दोस्तों जी आप अपना एक ईंट भट्टा स्टार्ट करना चाहते हैं तो आपको इसके अंदर कौन कौन से डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होगी, कौन कौन से लाइसेंस लेने पड़ेंगे। तो दोस्तों जी आप अपना खुद का एक ईंट भट्टा स्टार्ट करना चाहते हैं तो इसके अंदर आपको बहुत से प्रकार के लाइसेंस लेने पड़ते हैं और आपको इसके अंदर सभी डॉक्यूमेंटेशन की रिक्वायरमेंट होती है। डॉक्यूमेंटेशन की बात करें दोस्तों आपके पास अपने सभी पर्सनल डॉक्यूमेंट होने चाहिए, जैसे आपके पास अपना Aadhaar card, PAN card, voter card, bank detail, आपकी जमीन के डॉक्यूमेंट, आपके जो भी पर्सनल डॉक्यूमेंट, मोबाइल नंबर, ऐसे सभी पर्सनल डॉक्यूमेंट होने चाहिए। उसके बाद दोस्तों आपको कुछ डिपार्टमेंट से एनओसी भी लेनी पड़ती है, जैसे आपको पॉल्यूशन डिपार्टमेंट से एनओसी लेनी पड़ती है, आपको वन विभाग डिपार्टमेंट से एनओसी लेनी पड़ती है, ऐसे बहुत से डिपार्टमेंट से आपको एनओसी लेनी पड़ती है। उसके बाद दोस्तों आपको भट्टे का लाइसेंस लेना पड़ता है, रजिस्ट्रेशन नंबर लेना पड़ता है, जीएसटी नंबर लेना पड़ता है। उसके बाद कुछ और छोटे मोटे लाइसेंस हो जाते हैं। तो सभी डॉक्यूमेंट की रिक्वायरमेंट होती है दोस्तों। यदि आप ईंट भट्टे के लिए लाइसेंस लेना चाहते हैं तो इसके लिए दोस्तों आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं और वहां से दोस्तों आपको पता चलेगा कौन कौन से डिपार्टमेंट से आपको एनओसी लेनी पड़ेगी। इन सभी एनओसी के बाद ही दोस्तों आप भट्टे को स्टार्ट करने की सोच सकते हैं, क्योंकि दोस्तों यदि आपके पास लाइसेंस नहीं है तो आज के टाइम पॉल्यूशन इतना ज्यादा है तो आप भट्टा नहीं चला सकते। तो आपको पहले लाइसेंस लेने पड़ेंगे, सभी डॉक्यूमेंट आपके पास होने चाहिए जमीन से और पर्सनल डॉक्यूमेंट, फिर उसके बाद आप अपना एक भट्टा स्टार्ट कर सकते हैं और अच्छा पैसा इसके अंदर बना सकते हैं। अब बात है दोस्तों आप अपना एक खुद का एक ईंट भट्टा स्टार्ट करना चाहते हैं तो इसके अंदर आपको कितना मुनाफा हो सकता है। तो दोस्तों नॉर्मली बताएं तो एक ईंट के साथ आपको एक रुपया बचेगा। यदि कम ज़्यादा करके बताएं तो एक डेढ़ भी हो सकता है, दो भी हो सकता है, लेकिन एक से कम भी हो सकता है। तो इसलिए हमने एक अनुमानित अमाउंट आपको बताई है कि एक रुपये एक ईंट के हिसाब से आपको प्रॉफिट बचेगा सभी खर्चे निकाल के। तो उस हिसाब से दोस्तों यदि आप एक सीजन के अंदर एक करोड़ डेढ़ करोड़ ईंट निकालते हैं या फिर दो करोड़ ईंट निकालते हैं तो आपको एक सीजन के अंदर एक करोड़ डेढ़ करोड़ या फिर दो करोड़ तक प्रॉफिट होगा। लेकिन दोस्तों वो आपके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप कितनी ईंट निकाल रहे हैं या फिर आपकी चिमनी के अंदर कितनी ईंट एक बार में पकाई हो रही है, उस हिसाब से आप एक सीजन के अंदर ईंट निकाल पाएंगे। और दोस्तों इसके अंदर मौसम के ऊपर भी डिपेंड करता है इस business के अंदर। यदि बारिश ज्यादा है तो आपकी ईंट कम निकलेगी, बारिश कम है तो आपकी ईंट ज्यादा निकलेगी। बारिश ज्यादा होती है तो दोस्तों कच्ची ईंटों की बनवाई कम होती है तो इसलिए ईंटें कम निकलती है, और बारिश कम रहती है तो इसके अंदर आपकी ईंटें अच्छी निकलती है और आप एक करोड़ डेढ़ करोड़ या फिर जितने भी ईंट आप निकालेंगे उस हिसाब से आप प्रॉफिट इसके अंदर ले पाएंगे। तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना एक ईंट भट्टा स्टार्ट कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों हमने एक अनुमानित अमाउंट बताई आपको कि एक अराउंड फिगर बता कि आपको लगभग इतना खर्चा या फिर इतनी जमीन की रिक्वायरमेंट होगी। प्रॉपर तो दोस्तों आप जब स्टार्ट करेंगे उस टाइम पता चलेगा कि आपके पास कितनी जमीन है, कितनी दूर से आप मिट्टी लेके आ रहे हैं या फिर कितनी दूर आप पकाई करवा रहे हैं, या फिर आपकी लेबर का कॉस्ट कितना है, कितनी लेबर आप अपने भट्टे के ऊपर रख रहे हैं, कितने ड्राइवर आपके पास, या फिर कितने ईंट पकाने वाले हैं, कितने ईंट निकालने वाले हैं, या फिर कितने ईंट भरवाने वाले हैं भट्टे के अंदर, कितने ईंट भट्टे से बाहर निकालने वाले वर्कर आपके पास है। तो उसके ऊपर डिपेंड करेगा कि आप किस प्रकार से भट्टा स्टार्ट कर पाएंगे, कितना पैसा आप इसके अंदर बना पाएंगे। तो एक एक्चुअल अमाउंट दोस्तों उसी टाइम पता चलेगी। हमने एक अनुमानित अमाउंट बताई है कि आप किस प्रकार से भट्टा स्टार्ट कर पाएंगे, किस किस चीज की रिक्वायरमेंट होगी और आप इसके अंदर कितना पैसा कमा पाएंगे। ठीक है दोस्तों, यदि आप दोस्तों इसके बारे में अच्छी नॉलेज लेना चाहते हैं कि आप प्रॉपर अमाउंट पता करना चाहते हैं हर एक चीज के बारे में, तो आप अपने पास के किसी भट्टे के ऊपर जाएं, वहां उसके मालिक से बात करें या फिर आपको वहां उनका मुंशी भी मिल जाएगा, तो उससे आप प्रॉपर इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं। वो आपको प्रॉपर इन्फॉर्मेशन देगा। यदि ना दे तो किसी दूसरे से कॉन्टेक्ट कर सकते हैं, वहीं से आपको इसके बारे में प्रॉपर इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि आप किस प्रकार से ये भट्टा चला सकते हैं और अच्छा पैसा कमा सकते हैं। तो दोस्तों इस प्रकार से आप तो दोस्तों इस प्रकार से आप अपना ईंट भट्टा स्टार्ट कर सकते हैं और अच्छा पैसा इस business के अंदर बना सकते हैं। दोस्तों यदि आप इस business के बारे में और ज़्यादा विस्तार से पढ़ना चाहते हैं तो हमारे वेबसाइट को विजिट कर सकते हैं और यदि आपका कोई भी सवाल या फिर क्यूरी है तो आप कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक और शेयर करना ना भूलें और यदि आप हमारे चैनल पर नए नए हैं और किसी business से संबंधित जानकारी लेना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।